नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
Hello students, welcome to Study for Civil Services. मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. And guys, 15th of July 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। लेक्चर को शुरू करने से पहले मैं आप लोग को बता दूं कि अगर आप UPSC civil services या किसी भी स्टेट civil services एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए हमारे पेड कोर्सेज अवेलेबल हैं। इन नंबर पर कॉन्टैक्ट करके आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपको पेड कोर्सेज यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं। जैसे कि अगर आपको पूरी तैयारी करनी है, अभी अभी आपने तैयारी करना शुरू किया, आपको कोई आइडिया नहीं है civil services का, तो आपको पूरी तैयारी करवाई जाती है, इंक्लूडिंग आपको स्टडी मटेरियल भी जो है वो पूरा का पूरा दिया जाता है। इसके अलावा आपकी तैयारी हो गई है तो आपके लिए टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। आपको अपना मेंस को स्ट्रॉन्ग करना है तो मेंस की आंसर राइटिंग प्रैक्टिसेस के लिए पेड कोर्सेज अवेलेबल हैं, जहां पर एक्सपर्ट्स आपको डेली क्वेश्चंस प्रोवाइड कराते हैं, आप उसका आंसर लिखते हैं और आपके आंसर्स को चेक किया जाता है एक्सपर्ट्स के द्वारा, फीडबैक वगैरह प्रोवाइड किया जाता है, मॉडल आंसर्स दिए जाते हैं। तो इस प्रकार से यानी कि जो भी आपको रिक्वायरमेंट है तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर अगर आप फोन करेंगे तो आपको उससे रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन भी मिल जाएगी और काफी मिनिमम कॉस्ट में आपको ये पेड कोर्सेज प्रोवाइड किए जाते हैं। तो चलिए अब समय ना वेस्ट करते हुए लेक्चर को शुरू कर लेते हैं। सो गाइज, इस प्रकार से civil services में हम लोग को जीएस पेपर 1, 2, 3, 4 देखने को मिलता है। तो यहाँ पर हम लोग उसी के अकॉर्डिंग न्यूज को भी कवर करते हैं। सबसे पहले हम लोग पेपर 1 से रिलेटेड टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे, then we will move on to paper 2, फिर पेपर 3 की न्यूज को कवर करेंगे। अब गाइस स्टार्ट करते हैं पेपर 1 की पहली न्यूज से। तो देखिए ये वाला जो टॉपिक है ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आप अच्छे से ध्यान दीजिएगा तब जाकर ये पूरा टॉपिक आपको क्लियर होगा। स्रेब्रेनिका हत्याकांड की हम लोग बात करेंगे। देखिए प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से क्या-क्या चीजें आपसे पूछी जाएगी वो पढ़ाते पढ़ाते मैं आप लोग को बताऊंगा। बाकी मेंस पॉइंट ऑफ व्यू में world history point of view से ये टॉपिक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो स्रेब्रेनिका हत्याकांड, तो देखिए गाइस 1995 जुलाई में ये हत्याकांड हम लोग को देखने को मिला था। एग्जैक्टली डेट की अगर बात करें तो 11 जुलाई 1995 को कहा जाता है कि ये हत्याकांड हुआ था। और अभी 11 जुलाई बीता है तो इसलिए ये टॉपिक न्यूज में आया क्योंकि इसको 25 साल इस इंसिडेंट्स को कंप्लीट हो गए हैं और यहाँ पर जिन लोगों ने अपनी जान गंवाई थी तो उनको याद किया गया था, ठीक है। तो ये चीज था, इसलिए ये टॉपिक न्यूज में था, बट एग्जैक्टली ये पूरा हत्याकांड क्या है उसको हम लोग डिटेल में समझते हैं। तो देखिए गाइस ओवरव्यू एक बार आप ले लो। तो यहाँ पर इस हत्याकांड के अंदर 8000 मुसलमान लोग, अ, मुसलमानों को मारा गया था। ये बोस्नियन सर्ब फोर्सेस के द्वारा मारा, मारा गया था। उसके जो कमांडर थे रैटको, उन्होंने इसको मारा था 8000 मुसलमानों को। इसमें ज्यादातर मेन और बॉयज हम लोग को देखने को मिले थे। और ये जो हत्याकांड जो हुआ था वो स्रेब्रेनिका में हुआ था और इसीलिए ये हत्याकांड का नाम दिया गया है स्रेब्रेनिका हत्याकांड। और बाद में इंटरनेशनल ट्राइब्यूनल्स ने इस हत्याकांड को जेनोसाइड, नरसंहार जो है वो घोषित कर दिया, क्योंकि बहुत ही गंभीर, बहुत ही खतरनाक हत्याकांड था ये। इवन कुछ रिसर्चर्स का ये भी कहना है कि ये सबसे खतरनाक अत्याचार था, यूरोप के अंदर सिविलियंस के ऊपर या फिर सिविलियंस के अगेंस्ट सबसे खतरनाक अत्याचार, एट्रोसिटी, हॉलोकॉस्ट के बाद ये हम लोग को देखने को मिलती है। ये काफी सारे रिसर्चर्स का कहना है, ठीक है। अब एक एक करके पूरी पिक्चर समझो आप। तो श्रीब्रेनिका, श्रीब्रेनिका एक लोकेशन है गाइस। एग्जैक्टली अगर आप देखो मॉडर्न, अगर आप बॉस्निया को देखो, आप बॉस्निया हर, हर्जेगोविना, तो ये इस लोकेशन को आप देखो, ये यूरोप के अंदर एक कंट्री है। तो इस कंट्री में श्रीब्रेनिका नाम की एक टेरिटरी है, आप टाउन कह सकते हैं कि टाउन है ये श्रीब्रेनिका बॉस्निया के अंदर। तो ये साउथ ईस्टर्न यूरोप में हम लोग को देखने को मिलता है। तो आपसे देखो डायरेक्टली प्रीलिम्स में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि श्रीब्रेनिका कहाँ अभी रिसेंटली न्यूज में था, ये किस पर्टिकुलर कंट्री से रिलेटेड है या फिर ये क्या है। तो आपको पता होना चाहिए कि एक कंट्री के अंदर हम लोग को एक टाउन देखने को मिलता है जहां पर ये हत्याकांड हुआ था। और कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं कि ये क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आप इन हत्याकांड को अरेंज करो, जो कि अभी रिसेंटली न्यूज में थे। तो देखो ये जो हत्याकांड जो हुआ है तो ये 1995 का हुआ था, इसलिए आपको डेट भी याद रखनी है 1995, ठीक है। तो ये चीज हमने देखी। इसके अलावा देखिए यहाँ पर आप देखिए एड्रियाटिक सी भी यहाँ पर मौजूद है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि एड्रियाटिक सी इस लोकेशन पर हम लोग को देखने को मिलती है। एड्रियाटिक सी ये इटली, और इसके नीचे आप देखोगे तो मेडिटेरेनियन सी आपको दिखाई देगी, ठीक है। तो ये है, तो ये ऐसी कुछ जानकारी आपको प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से होना जरूरी है। अब हम लोग पूरा जानेंगे कि ये आखिरकार ये हत्याकांड हुआ क्यों, हत्याकांड होने की वजह क्या है। अगर आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो तो आपको कॉज पढ़ना भी जरूरी है, बैकग्राउंड देखना जरूरी है। तो देखो गाइस, ये जो पूरी टेरिटरी है ना, ये आप देखो, ये जो जिस कलर से पूरी टेरिटरी आपको दिखाई दे रही है, ये यूगोस्लाविया की टेरिटरी है। आपको और अच्छे से क्लियर करता हूं मैं। ये देखो आप, ये पूरा जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है मैप में, ये यूगोस्लाविया का एरिया है, ये 1919 का की टेरिटरी है। आप देखिए इसके अंदर क्या लिखा हुआ है, किंगडम ऑफ सर्ब्स, क्रोट्स और स्लोवीन्स। सर्ब, क्रोट्स और स्लोवीन्स का ये किंगडम था, साम्राज्य था। जैसे कि इंडिया के अंदर मौर्यन, गुप्ता एम्पायर और ये सब हम लोग को किंगडम्स एम्पायर देखने को मिलते थे ना, वैसे ही यहाँ पर यूरोप के अंदर सर्ब्स, क्रोट्स और स्लोवीन्स का एक एम्पायर था। इसको बाद में जाकर उन्नीस सौ उनतीस के अंदर यूगोस्लाविया नाम दे दिया गया। तो एक पिक्चर तो आपके माइंड में क्लियर हो गई कि यहाँ पर कुछ मतलब अलग-अलग एथनिक ग्रुप्स थे जिनका ये पूरा किंगडम था, ठीक है। ये अलग-अलग एथनिक ग्रुप्स हैं, आप देखो कॉमा लगा है और एंड लगा हुआ है, तो आपको एक चीज क्लियर हो गई, यहाँ पर तीन मेजर पावर थी जिनका ये किंगडम था पूरा यूगोस्लाविया, ठीक है। और 1946 का ये मैप है और ये मैप जो है वो 1992 का आप देख सकते हैं कि ये यूगोस्लाविया एक छोटा सा हो गया। तो हमने क्या देखा कि यूगोस्लाविया डिसइंटीग्रेट हो गया 1991 में। तो जब एक पर्टिकुलर किंगडम या फिर जब एक टेरिटरी जब एक खत्म हो जाती है, डिसइंटीग्रेट हो जाती है, तो उसके अंदर मौजूदा जो पावरफुल जो ग्रुप्स होते हैं वो उस टेरिटरी को कैप्चर करने के लिए, उस टेरिटरी के ऊपर अपना मतलब कब्जा करने के लिए, कैप्चर करने के लिए उस टेरिटरी को, उस टेरिटरी को कंट्रोल करने के लिए जो है वो काम करते हैं। फिर वो अपनी पावर को जो है वो घोषित करते हैं। तो उसी बीच यही हुआ, सेम चीज की जैसे ये टेरिटरी डिसइंटीग्रेट हुई, इस टेरिटरी का खात्मा हुआ, तो वैसे ही यहाँ पर वॉयलेंट इंटर एथनिक वॉर शुरू हो गया। जैसे मैंने आपको बताया था कि ये किंगडम जो था वो तीन, इसके अंदर तीन मेजर पावर्स थी, तो इनके बीच में जो है वो युद्ध शुरू हो गया, ठीक है। और इस युद्ध को हम लोग बॉस्नियन वॉर के नाम से जानते हैं। बॉस्नियन वॉर 1992 से लेकर 1995 का हुआ था। तो आपको एक और चीज क्लियर हो गई कि बॉस्नियन वॉर के बारे में कि बॉस्नियन वॉर होने की वजह क्या थी, है ना। तो वर्ल्ड हिस्ट्री का भी एक पोर्शन आपका कंप्लीट होता चल रहा है। अब देखिए, अब जैसे जैसे पीरियड जो है वो बीतता गया वैसे वैसे क्या हुआ, इन्होंने टारगेट किया बॉस्नियन मुस्लिम्स को, राइट, या फिर आप बॉस्नियाक्स जिनको कह सकते हो, तो इन्होंने इनको टारगेट किया, राइट, और बॉस्नियन क्रोट्स को टारगेट किया, जो मैंने भी आपको बताया था। ये ये पूरी जो इन लोग थे ना आपस में, आप देख सकते हैं इस मैप के अंदर। तो यहाँ पर जो युद्ध जो चल रहा था, ये देखिए ये क्रोट्स, ठीक है, तो इनको टारगेट किया। अब टारगेट किसने किया, तो कहा जाता है कि इसके पीछे का, पीछे के जो लोग थे वो थे सर्ब। तो मैंने आपको बताया यहाँ पर सर्ब भी मौजूद थे, आप देखो ये सबसे ऊपर सर्ब लिखा हुआ है, तो सर्ब का भी किंगडम था ये। तो आपस में ये युद्ध चल रहा था। तो सर्ब्स ने क्या किया, जो बॉस्नियन सर्ब आर्मी है या बॉस्नियन पैरामिलिट्री फोर्सेस जो है, तो उन्होंने अटैक किया मुस्लिम्स के ऊपर, बॉस्नियन मुस्लिम्स के ऊपर, और फिर ये हम लोग को स्रेब्रेनिका मैसेकर जो है वो देखने को मिला। तो ये कहा जाता है कि ये पूरा एक रीजनल कॉन्फ्लिक्ट था। तो बैकग्राउंड जो हुआ, यूगोस्लाविया जब डिसइंटीग्रेट हुआ तब ये युद्ध जो है वो छिड़ा, बॉस्नियन युद्ध, बॉस्नियन वॉर, और ये पूरा जो था वो ये एथनिक क्राइसिस हम लोग को देखने को मिलते हैं, या फिर आप बोल सकते हो कि एक रीजनल कॉन्फ्लिक्ट था जो जो कोई भी जो तीन पावर्स जो थी वो टारगेट कर रही थी कि वो पूरी टेरिटरी के ऊपर कंट्रोल जो होगा वो किसका होगा, तो उसको लेकर पूरा ये युद्ध छिड़ा था। और कुछ कुछ रिसर्चर्स का ये भी मानना है कि ये सबसे खतरनाक अत्याचार था होलोकॉस्ट के बाद यूरोप के अंदर जो ये हुआ, और जिसका नाम जो था वो ये ये हम लोग को देखने को मिला, ठीक है, ये स्रेब्रेनिका मैसेकेयर, ठीक है। तो ये चीज हमने देखी। अभी तक ये टॉपिक पूरा नहीं हुआ, इसमें और भी चीजें हम लोग देखेंगे, जैसे कि वॉर के समय पे और क्या-क्या चीजें होती रही उसके बारे में भी एक आइडिया आप जान लो। तो देखो जब वॉर जब हुआ तो कहा जाता है कि ये पूरा जो इंसिडेंट जो हुआ था वो 11 जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे, 1995 में हम लोग को देखने को मिला था। ये जो कमांडर जो था वो रेडको हम लोग को देखने को मिला था, जिसने स्रेब्रेनिका टाउन पर कब्जा कर लिया था। मैंने आपको स्रेब्रेनिका टाउन इसलिए स्टार्टिंग में दिखाया कि आपको चीजें क्लियर हो, दिमाग में आपकी चलती रहे। ये स्रेब्रेनिका टाउन, तो इसके ऊपर जो है वो कब्जा कर लिया था किसने, ये कमांडर ने, रेडको ने। रेडको जो कमांडर था वो किसका था, हमने देखा कि ये कमांडर जो था वो ये सर्ब्स का था, ठीक है। तो सर्ब का ये कमांडर, बॉस्नियन आर्मी हम लोग को देखने को मिली थी जिसका ये कमांडर था। तो यहाँ पर बताया गया था कि इस कमांडर ने ऑर्डर दिया और थाउजेंड्स ऑफ मुस्लिम जो हैं उनको मारने का ऑर्डर पास किया था इसने। बट उस समय क्या हुआ था गाइस कि Dutch bat, Dutch bat basically United Nation force, आप मैंने आपको पढ़ाया हुआ है कि यूनाइटेड नेशन की एक एजेंसी है, पीस कीपिंग एजेंसी, हमने बात करी थी उसके बारे में, एक स्पेशल फोर्सेज है यूनाइटेड नेशन की जो कि पीस कीपिंग के लिए काम करती है, ठीक है। तो यूनाइटेड नेशन की फोर्सेस जो थी वो यहाँ पर आ गई थी, जिसको डच बटालियन के नाम से जाना गया था उस जगह पर। तो डच बटालियन जो था वो यूनाइटेड नेशन फोर्सेस के अंदर यहाँ पर डिप्लॉय कर दिया गया था या इन लोगों की रक्षा करने के लिए। हमने बात करी थी कि United Nation peace keeping forces जो होती हैं वो क्या करते हैं, जितनी यानी कि दुनिया भर में अगर कहीं पर भी सिविल वॉर छिड़ रहा होता है या कोई भी इशू इस प्रकार का होता है तो वो वहाँ पर जाकर तैनात हो जाते हैं और वहाँ पर सिविलियंस को प्रोटेक्ट करने का उनका काम होता है। अब आप पुराने लेक्चर्स को ध्यान में रखते हुए और इंस्टीट्यूशनल बॉडीज को ध्यान में रखते हुए आप चीजों को रिलेट कर पा रहे होगे, और जिन लोगों ने नहीं भी पढ़ा है उनको भी एक आइडिया लग रहा होगा कि यूनाइटेड नेशन की एक पीस कीपिंग बॉडी होती है जिसका काम क्या होता है, कहीं पर भी पूरे दुनिया भर में अगर कुछ वॉर, कुछ युद्ध छिड़ता है तो वो प्रोटेक्ट करती है। तो यहाँ पर सिविलियंस को प्रोटेक्शन दी गई थी यूनाइटेड नेशन फोर्सेस के द्वारा, जिसको डच बैट बोला जा रहा था या फिर डच बटालियन के नाम से ये हम लोग को देखने को मिलती है। अगर बाई चांस आ जाए डच बैट क्या है तो आपको पता होना चाहिए कि एक डच बटालियन है, United Nation peace keeping forces के अंदर ये हम लोग को देखने को मिली थी। तो उसको यहाँ पर तैनात कर दिया गया था बॉस्नियन वॉर के दौरान, जिससे कि सिविलियंस को प्रोटेक्शन मिल सके। बट काफी सारे रिसर्चर्स का ये भी मानना है गाइस कि इवन ये जानते हुए भी कि जो जो ये सर्ब्स जो हैं, सर्ब फोर्सेस जो हैं, वो मुसलमानों को मार देगी। कई सारे जो जो ये फोर्सेस जो थे उनके अधिकारियों ने काफी सारे मुसलमानों को इनके पास धकेल दिया था, यानी कि सर्ब्स के पास धकेल दिया था। तो कहीं ना कहीं ये भी कहा जाता है कि पीस कीपर्स ने अपना काम सही से नहीं किया। इवन इस हत्याकांड के पीछे काफी सारे ऐसे करप्ट ऑफिशियल्स जो थे जिन्होंने सर्ब आर्मी को जो है वो मुसलमानों को सौंप दिया था। तो ये पूरा ओवरऑल इंसिडेंस हम लोग को यहाँ पर इस प्रकार, यानी कि आप घटना देखो आप कि जो सहायता करने आए उन्होंने ही जो है वो गला काट दिया लोगों का, या, या फिर उन्होंने ही बलिदान दे दिया लोगों का। तो ये चीज भी इस प्रकार की यहाँ पर खतरनाक टाइप की हम लोग को देखने को मिली थी। इसीलिए कहा जाता है कि यूरोप के अंदर बहुत ही खतरनाक जो हत्याकांड जो हुआ था हॉलोकॉस्ट के बाद, वो ये हम लोग को देखने को मिला था, राइट। तो ये चीज था पूरा ओवरऑल टॉपिक इसके बारे में। आई होप कि आपको पूरी क्लियरिटी इससे रिलेटेड जो है वो हो गई होगी अच्छे से। और ये जो सेफर जोन जो था वो बाद में उस पर सर्ब फोर्सेस ने कैप्चर कर दिया। सेफर जोन यानी कि वो उस वो एरिया जहां पर ये पीस कीपिंग फोर्स तैनात हुई थी, जिन्होंने प्रोटेक्शन दी थी इन मुसलमानों को। बट फिर बाद में आकर ये भी कहा जाता है कि जिन्होंने प्रोटेक्शन दी थी उन्होंने ही मुसलमानों को रख दिया था। और, और लिटरली पता है लोगों को एक ही दिन पे मारा गया था, यानी कि गोलियां चलाई गई थी, सर काट दिए गए थे, बहुत बुरी स्थिति हुई थी यहाँ पर। तो ये चीज था पूरा ओवरऑल। और दो हफ्तों के अंदर ही अंदर जो है वो आठ हजार आठ हजार मुसलमानों को जो है वो मार दिया गया। तो ये था पूरा overall topic guys. I hope कि आपको पूरी चीज इससे रिलेटेड क्लियर हो गई होगी। मेन चीज आपको एक स्टोरी समझनी थी कि ये हत्याकांड के बारे में। दूसरी बात लोकेशंस पे आपको ध्यान में रखना था। तीसरी बात कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स देखनी थी। कुछ क्या एक ही इंपॉर्टेंट डेट है 1995 याद रखो। दूसरी बॉस्नियन वॉर जो है वो 1992 से लेकर 1995 तक का था और 1991 में यूगोस्लाविया डिसइंटीग्रेट हो गया। सिर्फ इतनी काम की चीज है, इससे बाहर का और कुछ एग्जामिनेशन में इस टॉपिक से रिलेटेड आपसे नहीं पूछा जाएगा। क्लियर है यहाँ तक पूरी बातें? अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़े तो देखिए आसाम के अंदर है Dehing Patkai wild life sanctuary. Question ये बनेगा Dehing Patkai wild life sanctuary कहां पर लोकेटेड है? आसाम आपको याद रखना है। अब इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को नेशनल पार्क स्टेटस जो है वो मिलने वाला है, तो इसलिए ये टॉपिक जो था वो न्यूज में था। बट थोड़ी सी हम लोग इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पर चर्चा करें तो इसको जयपुर रेन फॉरेस्ट के नाम से जाना जाता है और ये देहिंग पटकाई एलिफेंट रिजर्व का ही एक पार्ट हम लोग को देखने को मिलता है। और डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया, आप देख सकते हैं डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया, एक मैप और मैंने अटैच किया था, कहाँ गया?
तो ये देखो यहीं यहीं पर ही आपको दिखाई देगा, ये तिनसुकिया आपको दिखाई दे रहा है और यहीं पर ही डिब्रूगढ़ आपको देखने को मिलेगा। तो ये डिब्रूगढ़ की ही एग्जैक्टली टेरिटरी है। तो डिब्रूगढ़ तिनसुकिया का जो है वहां पर ही हम लोग को देखने को मिलता है, उन डिस्ट्रिक्ट में हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है। हालांकि district is not important, but आपको आसाम याद रखना है कि आसाम के अंदर ही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। 2004 में इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर किया गया था। यहाँ पर सैंतालीस मैमल्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, सैंतालीस वैरायटी हैं, स्पीसीज हैं रेप्टाइल्स की, और 310 यहाँ पर बटरफ्लाई की स्पीसीज मौजूद है। इसके अलावा लो लैंड रेन फॉरेस्ट का सबसे लार्जेस्ट स्ट्रेच जो है ये हमारी पूरी कंट्री के अंदर ये देखने को मिलता है, ये देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का। अब देहिंग और पटकाई, देहिंग बेसिकली नदी का नाम है, ये नदी आसाम के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है। कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है कि देहिंग नदी कहाँ पर लोकेटेड है, याद रखिएगा आसाम के अंदर ये हम लोग को देखने को मिलती है। पटकाई हिल्स या पटकाई बम हिल्स के नाम से ये जाना जाता है, तो ये पटकाई बम हिल भी यहीं पर ही है। तो देहिंग पटकाई ये wild life sanctuary Dehing river से बना है और पटकाई ये हिल से हम लोग को देखने को मिला, पहाड़ी से हम लोग को देखने को मिला। पटकाई बम तो कई बार civil services में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं कि ये अरेंज करो north to south, Patkai Bum, Naga hill, Mizo hill, या फिर east to east to west, ये खासी मतलब जंताई हिल्स वगैरह, गारो हिल्स वगैरह। तो ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं हिल्स वगैरह से रिलेटेड ये आपको पता होने चाहिए। हिल्स और रिवर्स ये श्योर शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं civil services में पूछे जाने वाले। और देखिए देहिंग पटकाई, ये दो आपको रिवर के बारे में पता लग गया और दूसरा हिल के बारे में भी आपको पता लग गया कि ये कहाँ पर लोकेटेड है। तो ऐसी चीजें आप नोट डाउन करते चलो एक जगह पर, जो भी हिल्स, जो भी ज्योग्राफिकल लोकेशंस न्यूज में आती जा रही है उस, उसका एक सेपरेट नोट्स बनाते चलो, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक, इसके बारे में आपको सिर्फ इतनी सी चीजें ही जाननी है, इससे बाहर का और कुछ आपसे नहीं पूछा जाएगा। मिजोरम अर्थक्वेक के बारे में बात हो रही है। देखो इस टॉपिक को हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं 25 जून 2020 को। इस टॉपिक में पूरी बातें हम लोग ने चर्चा करी थी हर एक चीज के बारे में, इवन फॉल्ट्स क्या होते हैं इसके बारे में भी हमने चर्चा करी थी, काफी सारी टर्म्स एंड टर्मिनोलॉजीज के बारे में हमने जाना था और काफी कुछ लोकेशंस मैंने आप लोग को यहाँ पर बताई थी, फॉल्ट्स, मेजर फॉल्ट्स यहाँ पर कौन से कौन से लोकेटेड है उसके बारे में हमने चर्चा करी थी। तो जो नए बच्चे गाइस जिन्होंने ये वाला टॉपिक नहीं देखा है वो जरूर जाके देखिए, इसमें आपको पता लगेगा कि यहाँ पर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन पर हम लोग को क्यों इतने ज्यादा अर्थक्वेक देखने को मिलते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन जो है वो क्यों वल्नरेबल है, यहाँ पर क्यों इतने अर्थक्वेक्स आते हैं, क्यों इतने भूकंप हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो आप जाइए यहाँ पर इस टॉपिक को देखिए, 25 जून 2020 को ये टॉपिक मैंने कवर करा के रखा हुआ है। आपको कुछ नहीं करना है, यूट्यूब का जो सर्च कॉलम है वहां पर लिखिएगा 25 जून 2020, उसके आगे लिख दीजिएगा ONLY current affair. जो सबसे पहले जो टॉपिक आएगा वो यही वाला टॉपिक आएगा, इस पर आप क्लिक कीजिए और जो है ये इस टॉपिक पे आप, पहला ही टॉपिक है ये, संतावन सेकंड पे ये टॉपिक शुरू हो गया, इसको आप जाकर देख लीजिए, ठीक है, इस वीडियो में, और पूरी पिक्चर जो है वो आपको अच्छे से क्लियर हो गई हो जाएगी, तो आप जाकर देख लीजिएगा। इसके अलावा मिजोरम के अंदर यहाँ पर दो फॉल्ट्स भी हम लोग को देखने को मिलते हैं, माओ फॉल्ट और मट फॉल्ट, ठीक है। तो ये आप याद रख लीजिएगा थोड़ा सा, माओ फॉल्ट और मट फॉल्ट, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन कभी-कभी आ जाते हैं कि ये मट फॉल्ट कहाँ पर है या माओ फॉल्ट कहाँ पर है, तो थोड़ा सा वो भी याद रखिएगा, ठीक है। तो चलिए अब पेपर वन से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे, अब हम लोग पेपर टू से रिलेटेड टॉपिक्स को कवर करेंगे।
गाइज यहाँ पर हम लोग एक स्पेशल पार्सल ट्रेन की बात कर रहे हैं। देखिए पहली इंडियन रेलवेज की एक स्पेशल पार्सल ट्रेन शुरू हुई है जो कि इंडिया से बांग्लादेश के बीच में हम लोग को देखने को मिल रही है। ये इंडिया से ड्राई चिलीज को लेकर जाएगी और ये बांग्लादेश ड्राई चिलीज पहुंचाएगी, यानी कि मिर्ची जो है आपको दिखाई दे रही है, ये सूखी मिर्ची ड्राई चिलीज, तो ये इंडिया से इसको लेकर जाएगी और जो है ये पहुंचाएगी। और ये रेड्डीपल्लम गुंटूर डिस्ट्रिक्ट जो आंध्र प्रदेश की है वहां की ये ड्राई चिलीज हैं और गुंटूर सनम चिलीज के नाम से जो है ये जानी जाती है और इसको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग भी जो है वो मिला हुआ है। तो ये जो है वो हम लोग मिर्ची जो है वो बांग्लादेश में पहुंचा रहे हैं। देखिए आज भी स्पाइसेस जो है वो कितना फेमस है इंडिया का, जो कोलोनाइजेशन जो हुआ था वो स्पाइसेस के कारण ही हुआ था। आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा कि जो यूरोपियन पावर जो आई थी वो स्पाइसेस से अट्रैक्ट हुई थी यहाँ पर इंडिया में, राइट। तो देखो स्पाइसेस हम लोग बांग्लादेश पे पहुंच रहे हैं, पहुंचा रहे हैं। अब यहाँ तक सिर्फ जो नॉर्मल जो लोग तैयारी कर रहे हैं उन लोग सिर्फ यहाँ तक पढ़ के आगे बढ़ जाएंगे, बट आप लोग को एक अंडरस्टैंडिंग मेंस के लिए भी डेवलप करनी है और ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग जो है वो डेवलप करनी है, क्योंकि आप civil services की तैयारी कर रहे हो। इस टॉपिक को आप लिंक करो चीनी बांग्ला के रिलेशन से। अभी आपने याद आ रहा है हम लोगों ने कुछ समय पहले डिस्कस किया था, चाइना जो है वो बांग्लादेश को और हमारी जो नेबरिंग कंट्रीज है उनको अट्रैक्ट कर रही है। कैसे अट्रैक्ट कर रही है? चाइना ने बांग्लादेश के लिए क्या किया, अभी ट्रेड टैरिफ जो है वो एग्जेम्प्ट कर दी है। उसने बोला कि आप हमारे पास जो सामान भेजते हो उस पर हम कस्टम ड्यूटीज रिड्यूस कर रहे हैं। तो चाइना ऐसा क्यों कर रही है बांग्लादेश के साथ? क्योंकि इंडिया अपना मार्केट एस्टैब्लिश कर रही है, राइट, एट प्रेजेंट, और चाइना के प्रोडक्ट्स को बॉयकॉट कर रही है। तो चाइना को चाहिए कहीं ना कहीं मार्केट्स। तो इंडिया की नेबरिंग कंट्री जो है, यानी कि इंडिया जब प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर करे तो इंडिया को उसकी नेबरिंग कंट्री का मार्केट ना मिल सके, इस पर चाइना का टारगेट एक और ये भी हम लोग को देखने को मिला। यानी कि कुल मिलाकर इजी तरीके से आपको समझाऊं तो चाइना ये भी टारगेट कर रही है कि हमारी नेबरिंग कंट्री जो है वो चाइना के पास चली जाए, चाइना के सपोर्ट में चली जाए, जिससे कि इंडिया के प्रोडक्ट्स जब आगे चल के मैन्युफैक्चर होंगे तो वो इंडिया की नेबरिंग कंट्री ना परचेज करें और इंडिया की नेबरिंग कंट्री चाइनीज प्रोडक्ट ही परचेज करें, जिससे कि क्या होगा, अल्टीमेटली इंडिया का मार्केट जो होगा वो डैमेज होगा, क्योंकि मैन्युफैक्चरिंग जो प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर होंगे वो एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे होंगे, क्योंकि उसको बायर्स नहीं मिलेंगे, कंज्यूमर्स नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये वाली स्ट्रेटेजी जो है वो चाइना की कुछ इंटरनल हम लोग का एट प्रेजेंट देखने को मिल रही है, जिसके बारे में एक, एक जनरल आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए, पता होना चाहिए ये वाली जानकारी, है ना, इस प्रकार की भी। तो ये वाली चीज़ भी जो है वो आप इस प्रकार के जो टॉपिक्स आते हैं ना उससे रिलेट करते हुए चला करो, जिससे कि आपकी एक अंडरस्टैंडिंग जो है वो इंटरनेशनल रिलेशंस को लेकर भी डेवलप होती रहेगी। अब इस न्यूज़ की बात करें गाइस तो देखिए इंडिया ने Guinness book of world record में एक नया रिकॉर्ड जो है, वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो हासिल कर लिया है। किस चीज़ को लेकर हासिल किया है तो देखिए अभी आप लोग को पता होगा, हमने पढ़ा भी था ऑल इंडिया टाइगर एस्टिमेशन 2018 के बारे में। तो इसमें हमने सेंसस देखा था टाइगर का, नया सेंसस हमने देखा था जिसमें पता लगा कि कितने टाइगर जो है वो हमारी कंट्री के अंदर है, ठीक है। तो ये चीज़ देखी थी, आपको पता होगा इसका फोर्थ साइकिल अभी रिसेंटली कंक्लूड हुआ था 2018 में, और ये ग्लोबल टाइगर डे के दिन हम लोग को पिछले साल देखने को मिला था, ठीक है, जब आया था, जब हमने पूरी डिटेल में चर्चा करी थी। अब don't worry, अभी मैं आपको उसके आंकड़े वगैरह भी अभी रिवाइज करा दूंगा, याद करा दूंगा, बट पहले यहाँ पर समझो कि जो वर्ल्ड रिकॉर्ड जो बनाया गया है वो किस चीज़ के लिए बनाया गया है। तो देखिए गाइस, हम लोगों ने क्या किया था, टेक्नोलॉजीज का इस बार उपयोग किया था, अलग-अलग प्रकार की टेक्नोलॉजीज का। तो आप देख सकते हैं फोटो में जो ये कैमरा लगा है जिसको कैमरा ट्रैप्स कहा जाता है। तो हम लोगों ने क्या किया था, इस प्रकार के कैमरा ट्रैप्स जो थे वो 26,838 लोकेशन पर 141 अलग अलग साइट्स पर जो है वो लगा दिए थे। और इस कैमरों से हम लोगों ने एक लाख इक्कीस हजार तीन सौ सैंतीस, one lakh twenty one thousand three hundred and thirty seven kilometre square का जो एरिया था वो कैप्चर किया था। अब इस कैमरे से हम लोग देखते थे कि टाइगर्स के मूवमेंट कहाँ कहाँ पर है, टाइगर्स को मॉनिटर करते थे और टाइगर्स की पॉपुलेशन को ट्रैक करते थे। तो ये जो कैमरेज थे जो ये हमने लगाए थे, इतने बड़े एरिया को जो हमने कैप्चर किया था और ये लार्जेस्ट कैमरा ट्रैप जो हम लोगों ने वाइल्ड लाइफ सर्वे के लिए जो लगाया था, तो उस चीज को लेकर हम लोग को ये वर्ल्ड रिकॉर्ड मिला है। Guinness book of world record में इस चीज को लेकर इंडिया का नाम शामिल हुआ है। World's largest camera trap wild life survey, इस चीज को लेकर रिकॉर्ड हुआ है। ठीक है, यहाँ तक बातें क्लियर है। तो ये चीज बस एक आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए इस कैमरा ट्रैप के बारे में। अब लेटेस्ट सेंसस के अकॉर्डिंग इंडिया के अंदर टाइगर टोटल कितने हैं, तो 2967 टाइगर्स जो है वो हमारे इंडिया में हम लोग को देखने को मिलते हैं। और पूरे दुनिया भर में टाइगर्स की जो पॉपुलेशन है उसका 75% जो है वो इंडिया के अंदर है। और सेंट पीटर्सबर्ग में 2010 में, यानी रशिया के अंदर 2010 के अंदर एक बैठक में ये डिस्कशन हुआ था कि टाइगर की पॉपुलेशन को जो है वो पूरे दुनिया भर में, यानी कि जो कंट्रीज हैं जहां पर टाइगर्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, तो टाइगर्स की पॉपुलेशन जो है उसको डबल करना है 2022 तक। तो ये चीज सेंट पीटर्सबर्ग में 2010 के अंदर डिक्लेयर हुई थी। तो इस टारगेट को ऑलरेडी इंडिया ने अचीव कर लिया है, तो ये वाली चीज भी है। इसके अलावा जो फोर्थ साइकिल जो है ऑल इंडिया टाइगर एस्टिमेशन का, उसके हाईलाइट देख लें तो अगर आप पूछा जाए कि सबसे ज्यादा टाइगर्स कौन सी स्टेट में है, तो याद रखना मध्य प्रदेश, फिर कर्नाटका, फिर उत्तराखंड हम लोग को देखने को मिलता है। कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं कि इन स्टेट में से बताइए, अरेंज करिए कि टाइगर की पॉपुलेशन कौन सी कौन सी स्टेट में ज्यादा है और फिर कम है, यानी कि मतलब वो होता है ना, मतलब डिक्रीजिंग ऑर्डर में या इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करिए, तो ऐसे भी कभी-कभी क्वेश्चन आते हैं। तो टॉप थ्री तो आपको पता होना चाहिए, मध्य प्रदेश, कर्नाटका, उत्तराखंड, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। टॉप थ्री तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, उसके अलावा चौथा कुछ मिल जाएगा और इंटरचेंज वाले उसमें मिलेंगे। ठीक है, इसके अलावा पिछले पांच सालों में टाइगर के प्रोटेक्टेड एरियाज भी बढ़े हैं, 692 से 860 से ज्यादा हो गए हैं। कम्युनिटी रिजर्व भी तिरालीस से 100 से ज्यादा हो गए हैं। 2014 सेंसस के अंदर टाइगर की पॉपुलेशन थी 2226, 2010 में 1706, 2006 में 1411। तो आप देख सकते हैं कि लगातार टाइगर की पॉपुलेशन जो है वो बढ़ती जा रही है और अब, अब 2967 हम लोग को देखने को मिली है। और इंडिया के अंदर जो पेंच टाइगर रिजर्व है मध्य प्रदेश में, और देखो ये भी याद रखिएगा ये टाइगर रिजर्व की लोकेशन कहाँ पर है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं। तो पेंच टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। और तो यहाँ पर टाइगर की पॉपुलेशन जो है वो सबसे ज्यादा, यानी कि सबसे ज्यादा टाइगर जो है वो यहीं पर पेंच टाइगर रिजर्व में है। इसके अलावा तमिलनाडु के अंदर सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व हम लोग को देखने को मिलता है, और जहां पर मैक्सिमम इंप्रूवमेंट हुआ है, यानी कि पॉपुलेशन में बढ़ोतरी यहाँ पर सबसे ज्यादा हुई है। छत्तीसगढ़ और मिजोरम में डिक्लाइन हो गए टाइगर की पॉपुलेशन। ये दो सिर्फ ऐसी टेरिटरी, ऐसी स्टेट्स हम लोग को देखने को मिल रही है जहां पर टाइगर की पॉपुलेशन में गिरावट आई है। ओडिशा के अंदर ना बढ़ा है ना घटा है, और बाकी जो रिमेनिंग स्टेट्स हैं वहां पर पॉजिटिव ट्रेंड ही टाइगर की पॉपुलेशन में देखने को मिला है। ठीक है, तो ये था पूरा फोर्थ साइकिल हम लोग को ऑल इंडिया टाइगर का हम लोग को देखने को मिला था और ये इसका पूरा हिंदी में ट्रांसलेशन है जो मैंने भी आपको पढ़ाया, ठीक है। ऑल इंडिया टाइगर एस्टिमेशन की अगर हम लोग और बात करें गाइस तो ये हर चार सालों में हम लोग को देखने को मिलता है। क्वाड्रिनली हम लोग को देखने को मिलता है, हर फोर ईयर्स में होता है ये। और ये नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी के द्वारा हम लोग को देखने को मिलता है और इसमें टेक्निकल बैकिंग इसको wild life institute of India के द्वारा दी जाती है और इसको स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट इंप्लीमेंट करते हैं और इनके कुछ पार्टनर्स वगैरह भी जो होते हैं। और टाइगर के प्रोटेक्शन को लेकर इंडिया के अंदर और पूरे दुनिया भर में क्या क्या हम लोग को इनिशिएटिव्स देखने को मिले हैं, तो N T C A national tiger conservation authority जो है उन्होंने एम स्ट्रिप्स को लॉन्च किया था, मॉनिटरिंग सिस्टम फॉर टाइगर, जिसके बारे में हमने पहले भी चर्चा करी हुई है। तो ये एम स्ट्रिप्स का फुल फॉर्म है monitoring system for tiger intensive protection and ecological status. तो टाइगर की मॉनिटरिंग पर्पस के लिए इसको लॉन्च किया गया था। ये एक मोबाइल मॉनिटरिंग सिस्टम है फॉरेस्ट गार्ड्स के लिए। इसके अलावा पीटर्सबर्ग टाइगर समिट 2010 में हुई थी, वही सेंट पीटर्सबर्ग की जो मैंने आपको बताया रशिया में जो हुई थी। तो ये जो समिट हुई थी उसमें टाइगर टाइगर रेंज कंट्रीज जो है टोटल तेरह, तो वहां पर ये टारगेट किया गया था कि टाइगर की पॉपुलेशन को डबल करना है। और यहाँ पर स्लोगन भी एक रखा गया था जिसका नाम था टी मल्टीप्लाई टू या टी इंटू टू या टी एक्स टू, आप जो है वो याद रख सकते हैं। तो कभी कभी ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं कि ये टी इंटू टू किससे रिलेटेड है, तो याद रख, और ये ऐसा क्वेश्चन civil services में ऑलरेडी पूछा जा चुका है। तो ये टाइगर की पॉपुलेशन को डबल करने से रिलेटेड है और ये सेंट पीटर्सबर्ग समिट में हम लोग को देखने को मिला था 2010 में, ठीक है। तो ये वाली चीज आपको थोड़ी सी पता होनी चाहिए। और ग्लोबल टाइगर इनिशिएटिव प्रोग्राम भी है, ये वर्ल्ड बैंक का हम लोग को देखने को मिलता है टाइगर वगैरह के लिए। तो ये ये इंटरनेशनल इनिशिएटिव्स हैं, राइट। इसके अलावा हम लोग को ग्लोबल टाइगर इनिशिएटिव काउंसिल देखने को मिलता है, ग्लोबल टाइगर फोरम देखने को मिलता है, global snow leopard ecosystem protection programme देखने को मिलता है, राइट। इंडिया की बात करें तो प्रोजेक्ट टाइगर इंडिया के अंदर 1973 में हम लोग को देखने को मिला था और आज की डेट में 50 से ज्यादा रिजर्व जो है वो हम लोग को देखने को मिलता है, टाइगर रिजर्व, जहां पर टाइगर्स को प्रोटेक्शन दी जाती है। और कहा जाता है कि जो हमारी कंट्री का जो टोटल ज्योग्राफिकल एरिया है उसका 2.2% जो है वो ये प्रोटेक्टेड एरियाज हम लोग को देखने को मिलता है, टाइगर रिजर्व हम लोग को देखने को मिलता है प्रोजेक्ट टाइगर के थ्रू, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक इसके बारे में और ये हिंदी ट्रांसलेशन इसका पूरा। और पेपर टू से रिलेटेड गाइस सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। Now we will move on to paper three. So paper three की पहली न्यूज में बात हो रही है स्वर्ण सब वन के बारे में। तो देखो क्वेश्चन ये बन सकता है स्वर्ण सब वन अभी रिसेंटली न्यूज में था, ये क्या है? तो याद रखना एक चावल की वैरायटी है, ये चावल की वैरायटी है, वाटर रेजिस्टेंट चावल की वैरायटी है, ठीक है। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। आप देख सकते हैं इस तरफ सिंपल स्वर्ण है और इस तरफ ये एक नई वैरायटी है। तो आप देख सकते हैं कि उपजाऊ जो है वो नई वैरायटी में ज्यादा है, तो अच्छी वैरायटी है ये कहा जा रहा है। और जो फ्लड प्रोन एरियाज होता है, यानी कि जहां पर पानी वगैरह ज्यादा भर जाता है, तो उस एरिया में आसानी से जो है ये वैरायटी हम लोग को देखने को मिलती है। और आसाम के अंदर जो है ये इसका काफी ज्यादा उपयोग किया जा रहा है और इसको डेवलप किया गया है आईसीएआर के द्वारा, Indian council of agricultural research के द्वारा, और एक इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो कि मनीला में हम लोग को देखने को मिलता है। तो 2009 से जो है वो इसको डेवलप किया गया है, ठीक है। तो ये चीज है जिसके बारे में एक जनरल जानकारी जो है वो आप लोग को पता होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पर बात हो रही है टाइगर ऑर्चिड्स के बारे में। आप देखो ये ये जो आपको जो फूल दिखाई दे रहा है ये ऑर्चिड है, ठीक है, ये टाइगर ऑर्चिड है। अब नाम इसका टाइगर ऑर्चिड क्यों पड़ा है, आप देख के ही आपको समझ में आ रहा होगा, ये फूल जो है वो उसमें चितकबरे जिस प्रकार से दिखाई दे रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि ये टाइगर की स्किन ही है, तो इसलिए टाइगर की स्किन की तरह ये दिखाई देती है, तो इसलिए इसको टाइगर ऑर्चिड्स नाम दे दिया गया है। इस ऑर्चिड में हर दूसरे साल फूल लगते हैं, यानी कि ऑल्टरनेटिव ईयर्स में फूल हम लोग को देखने को मिलते हैं इसके अंदर। इंडिया की मूल नहीं है ये, इंडिया की नेटिव नहीं है ये, और इनफैक्ट जो है ये साउथ ईस्ट एशिया की एंडेमिक हम लोग को देखने को मिलती है, यानी कि साउथ ईस्ट एशिया में पाई जाती है ये। और टाइगर ऑर्चिड्स की अगर हम लोग बात करें गाइस, तो इस टाइगर ऑर्चिड्स जो है वो Guinness book of world record में इसका नाम शामिल हो गया है। अब देखिए यहाँ पर मुझे थोड़ा सा एक कंफ्यूजन आया हुआ है। अब मैं चाहूँगा कि अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइएगा। हालाँकि न्यूज़ में देखिए ये द हिंदू का मैंने इसलिए आपको यहाँ पर ये मतलब पेस्ट किया हुआ है। इसमें भी देखिए आप कि वेट्स अप टू टू टन्स, तो इसमें लिखा हुआ है एक ऑर्चिड ऑर्चिड का वेट दो टन तक है। अब एक टन जो होता है वो एक हज़ार किलो होता है, दो टन यानी कि दो हज़ार किलो। तो क्या ये दो हज़ार किलो की ऑर्चिड्स होगी? ये प्लांट का क्या क्या वेट इतना ज्यादा होगा दो हज़ार किलो का? तो देखिए इसके मैसिव साइज के लिए इसका नाम जो है वो Guinness book of world record में शामिल हुआ है, रिकॉर्ड किया गया है। बट मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि यार ये ये कहीं मिसप्रिंटिंग तो नहीं है, और अगर मिसप्रिंटिंग नहीं है तो ये वाकई में अचंभित है। यानी कि एक मतलब अजीब, आप सोच सकते हैं कि आप एक फूल या फिर एक पौधा जो है वो इतना वेट होगा उसका दो टन का। तो अब वो पता नहीं अब क्या है, अब ये मिसप्रिंटिंग है या क्या है, भगवान जाने। आपको जो पता है वो बताइएगा, और अगर मिसप्रिंटिंग नहीं है तो आप सोच सकते हैं कि कितनी बेहतरीन चीज़ है ये, मतलब सोचने वाली बात है। दो टन जो है वो इस प्लांट का वेट। चलो एनीवेज आगे की बात करेंगे। ग्राउंड ऑर्चिड्स को भी आप देख लीजिए, ये ग्राउंड ऑर्चिड्स आपको दिखाई दे रहा है। ये ग्राउंड ऑर्चिड जो है ये एक रेयर ऑर्चिड की स्पीसीज है, कितना ब्यूटीफुल आपको दिखाई दे रहा है ये। और ये दुधवा टाइगर रिजर्व में 118 साल के बाद दोबारा से रीडिस्कवर हुई है। तो अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि ये फलाना टाइगर रिजर्व किस पर्टिकुलर स्टेट में, तो मेरा क्वेश्चन वही है, दुधवा टाइगर रिजर्व किस स्टेट के अंदर है, फटाक से नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइए। 1902 में पिछली बार ये देखी गई थी, उसके बाद ये गायब हो गई थी, अब 118 साल के बाद दोबारा से ये दिखाई दी है। और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, और CITES की टीयर टू में हम लोग को देखने को मिलती है, और इसका ट्रेड जो है वो प्रोहिबिटेड है, यानी कि आप इसको एक कंट्री से दूसरी कंट्री में नहीं बेच सकते, नहीं ले जा सकते। बट स्मगलर्स इसकी स्मगलिंग आप करेंगे क्योंकि 118 साल के बाद दोबारा से आ गई है। और ऐसी कुछ चीज़ें जो होती हैं, रेयर चीज़ें, उसकी वैल्यू बहुत होती है, लाखों में भी नहीं, इवन करोड़ों में उसकी वैल्यू होती है, ठीक है, इंटरनेशनल मार्केट में। अब नेक्स्ट जो है ये हम लोग को ऑफी ऑफी कॉर्डिसेप्स सिनेसिस हम लोग को देखने को मिल रहा है। देखो नाम थोड़े अजीब है, मुझे पता है मैंने प्रोनाउंसिएशन शायद थोड़ा अच्छा नहीं किया है, बट आप देख लीजिए, ये नाम पढ़ लीजिएगा थोड़ा। इसको हिमालयन वाइग्रा कहा जाता है। अब वाइग्रा से आप समझ गए होंगे कि ये क्या चीज की बात हो रही है, है ना। और वर्ल्ड कॉस्टलीस्ट फंगस है, और वाइग्रा है तो ऑब्वियस सी बात है सबसे कॉस्टलीस्ट होगी होगी, और नेचुरल है ये, नेचुरल वाइग्रा एक प्रकार का है ये, ठीक है। और ये रेजुविनेशन प्रॉपर्टीज इसके अंदर है। अब आप समझ रहे होंगे कि ये वाइग्रा किससे रिलेटेड है, इसमें इतना डिटेल में जाने की मुझे आवश्यकता नहीं है, आई थिंक कि आपको पता लग ही रहा होगा ये। तो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये थ्रेटेंड स्पीसीज है, ये वल्नरेबल कैटेगरी में हम लोग को देखने को मिलती है। और इसको कीड़ा झाड़ी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि ये कीड़ा है एक प्रकार का कैटल कैटरपिलर टाइप का इसका अपीयरेंस है। आप देख लो ये कैसा दिखता है ये फंगस। तो अब ये देखो, ये फंगस है और ये फंगस जो है ये काफी कॉस्टली है, बहुत महँगा फंगस है ये, और उत्तराखंड में ये देखने को मिलता है। उत्तराखंड में कीड़ा जाड़ी जड़ी इसको कहा जाता है, जड़ी नहीं, जाड़ी नहीं जड़ी, कीड़ा जड़ी, ठीक है, कीड़ा जड़ी इसको कहते हैं। हिंदी में देख लेता हूँ मैं एक बार इसमें, ये ये आप थोड़ा वो सही कर देना यार, ये कीड़ा जड़ी है और इसको क्लियर कर लेना, ठीक है, सही कर लेना थोड़ा, कीड़ा जड़ी इसको कहते हैं, ठीक है, कीड़ा जड़ी, क्योंकि कीड़े की तरह दिखाई देती है, कैटरपिलर टाइप की ये दिखती है, तो इसलिए इसको कीड़ा जड़ी कहा जाता है। और हिमालय और तिब्बतन प्लेटू में ये हम लोग को देखने को मिलती है, इंडिया, चाइना, भूटान, नेपाल में ये पाई जाती है। इंडिया के अंदर उत्तराखंड में पिथौरागढ़ जो हम लोग को चमोली नाम की जो जगह है, डिस्ट्रिक्ट जो हम लोग को देखने को मिलती है, तो वहां पर पाई जाती है ये, ठीक है। तो ये अगर क्वेश्चन आ जाता है कि ये फलाना चीज क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये हिमालयन वाइग्रा है, नेचुरल वाइग्रा है, और ये जो है वो उत्तराखंड में हम लोग को देखने को मिलती है, ठीक है, और काफी कॉस्टली है ये, काफी कॉस्टली। अब आगे की बात करें, T I F S C की बात हो रही है, technology information forecasting and assessment council. नाम से ही पूरी चीज पिक्चर क्लियर हो गई है कि एक ऐसा काउंसिल है, एक ऐसा परिषद हम लोग को देखने को मिल रहा है जो कि फोरकास्ट करता है टेक्नोलॉजी को। टेक्नोलॉजी जो होती है, नई नई टेक्नोलॉजी जो डेवलप होती है ना, तो ये बैठक होती है, यानी, यानी कि यहाँ पर काफी सारे एक्सपर्ट्स होते हैं जो देखते हैं कि आने वाले समय पे और कौन सी कौन सी टेक्नोलॉजी आ सकती है, क्या क्या पोटेंशियल है आने वाले समय की टेक्नोलॉजी का, यानी कि फ्यूचर टेक्नोलॉजी का क्या पोटेंशियल है। जैसे कि किसी ने आज से करीब पचास साल पहले ये नहीं सोचा होगा कि लोग जो है वो उनके फोन में कैमरा होगा, नहीं सोचा होगा किसी ने पचास साल पहले आज से। किसी ने स्मार्टफोन के बारे में नहीं सोचा होगा, किसी ने फोर जी इतने हाई स्पीड इंटरनेट के बारे में नहीं सोचा होगा। बट कुछ ऐसे ऐसे जो होते हैं जो सोच लेते हैं और जो फिर इस प्रकार की टेक्नोलॉजी बना लेते हैं, तो उसी को हम लोग इन्वेंशन डिस्कवरी कहते हैं। तो ये वही है, ये परिषद उसी प्रकार का एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है। 1988 में इसको सेटअप किया गया था। Department of science and technology के अंदर हम लोग को देखने को मिलता है। इसका मेजर काम क्या है? लुक अहेड इन टेक्नोलॉजी, दूर दराज फोरकास्ट करें टेक्नोलॉजी को, देखें कि आने वाले समय में क्या पोटेंशियल है टेक्नोलॉजी का। तो ये इनोवेशन को बेसिकली सपोर्ट करती है। आपको समझ में आ गया ना अब ये इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन का क्या काम है। अब ये ऑर्गेनाइजेशन न्यूज में क्यों आया है? क्योंकि रानी लक्ष्मीबाई अवार्ड नारी शक्ति पुरस्कार 2015 जो अवार्ड हम लोग को देखने को मिलता है, तो इन, ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट जो है गाइस, तो उसको लेकर ये अवार्ड जो है वो दिया गया है। एक्चुअली क्या है था कि ये जो T I F A C जो है, इनका एक प्रोग्राम था, इनकी एक स्कीम थी, Kiran I P R, Kiran intellectual property right, तो ये इनकी स्कीम थी, जिस स्कीम के तहत ये क्या कर रहे थे, वुमेन को एम्पावर कर रहे थे कि वुमेन जो है वो इनोवेशन करें और वो I P R intellectual property rights अपनी रजिस्टर करें, नए नए प्रोडक्ट्स जो है वो इनोवेट करें। महिला, तो महिलाओं को बेसिकली एम्पावर किया जा रहा था, महिला के लिए किरण I P R scheme थी इनकी। तो इसको लेकर रानी लक्ष्मीबाई अवार्ड, नारी शक्ति पुरस्कार अवार्ड जो है वो इनको अभी रिसेंटली दिया गया था, तो इसलिए ये टॉपिक न्यूज़ में था। बट आपको मेनली इस, इसके बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए और किरण आईपीआर के बारे में एक जनरल जानकारी होनी चाहिए कि क्या आई है, क्योंकि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट पेपर थ्री के अंदर आपका एक टॉपिक भी है और काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब गाइस बात हो रही है एटीएल ऐप डेवलपमेंट मॉड्यूल के बारे में। नीति आयोग का जो अटल इनोवेशन मिशन है, कई बार हम लोग इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। इन्होंने लॉन्च किया है एटीएल ऐप डेवलपमेंट मॉड्यूल। देखो हालांकि नाम से ही पूरी पिक्चर आपको क्लियर हो गई, ऐप डेवलपमेंट मॉड्यूल, कहीं ना कहीं एप्लीकेशन डेवलपमेंट की यहाँ पर बात हो रही है, चर्चा हो रही है, तो हाँ ये वही चीज है। ये क्या है गाइस, स्कूल के जो बच्चे हैं, हमारी कंट्री के जितने भी स्कूल्स हैं, तो स्कूल गोइंग जो बच्चे हैं उनके लिए ऑनलाइन कोर्स शुरू किया गया है, वो कि, जो कि बिल्कुल फ्री है, और ये लॉन्च किया है नीति आयोग के अटल इनोवेशन मिशन के द्वारा, ठीक है। और ये एक इंडियन स्टार्टअप है प्लाज्मो, उसके कोलैबोरेशन के थ्रू जो है वो इसको लॉन्च किया गया है। तो कुल मिला के ये मानो कि स्कूल के जो बच्चे हैं उनको ऐप डेवलपमेंट सिखाया जा रहा है। देखो आज, आज से पहले किसी ने नहीं सोचा होगा कि आने वाला समय जो होगा वो एप्लीकेशन का होगा, एप्लीकेशन डेवलपमेंट का होगा। और आप जानते हैं कि आज की डेट में ये सब चीजें बच्चों को इसलिए सिखाई जा रही है क्योंकि फ्यूचर जो है वो इन्हीं सब चीजों का है। वेबसाइट डेवलपमेंट, ऐप डेवलपमेंट, हर एक बिजनेस जो है वो आज की डेट में ऑनलाइन आता जा रहा है, और कोरोना वायरस के बाद से तो अब और भी ज्यादा बिजनेस ऑनलाइन आ गए है, है ना। तो ये एप्लीकेशन डेवलप करने का, आ, करने का एक कोर्स है जो कि बच्चों को सिखाया जा रहा है, ऐप डेवलपमेंट कोर्स, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा ये वाला टॉपिक आ गया। अब बात हो रही है इटोलीजुमैब के बारे में। तो देखो एक, एक इंजेक्शन, एक दवाई हम लोग को देखने को मिल रही है जिसको DCGI, drug controller general of India, इनके द्वारा जो है वो, अ, इस पर्टिकुलर दवाई को, इस, अ, इटोली, इटोलीजुमैब को जो है वो अप्रूव कर दिया गया है। किस पर्पस के लिए अप्रूव किया है? तो ये एक सपोर्टिव मेडिसिन है। सपोर्टिव यानी कि जो कोरोना वायरस के जो पेशेंट्स हैं गाइस, तो उनको हेल्प करेगी, यानी कि जो इमरजेंसी केसेस होते हैं कोरोना वायरस के, जिनकी हालत बहुत ज़्यादा खराब हो रही होती है, तो उनको ये दवाई दी जाएगी जिससे कि उ-, उनको कुछ थोड़ा मतलब ठीक लगे, यानी कि उनकी जान वगैरह बचाई जा सके, उनके जो सिम्टम्स वगैरह जो है उसको सप्रेस किया जा सके। क्योंकि कोरोना वायरस की वैक्सीन ही एक काम करेगी कोरोना वायरस को हटाने का, और कोरोना वायरस का कोई, कोई एक श्योर शॉट ट्रीटमेंट तो है नहीं, तो इसलिए सपोर्टिव ट्रीटमेंट्स वगैरह होते हैं, तो उसी की एक मेडिसिन है जिसकी एक जानकारी होनी चाहिए बस आपको। अब रेड सेंडर्स की बात हो रही है। रेड सेंडर्स क्या है, आप ये देखो, ये जो आपको लकड़ी के जो ये दिखाई दे रहे हैं, ये लकड़ी जो पड़ी हुई है, लकड़ी के लॉग्स, तो ये है रेड सेंडर्स। इसकी गाइस बहुत तस्करी होती है, स्मगलिंग इसकी बहुत होती है, क्योंकि इसका इंटरनेशनल मार्केट में जो रेट है वो करोड़ों में है। इवन कुछ समय पहले पतंजलि ने भी इसकी स्मगलिंग करी थी, पकड़ा गई थी वो। तो ये है रेड सेंडर। तो रेड सेंडर जैसे ही आता है आपके दिमाग में ये फोटो आ जानी चाहिए कि हाँ ये लकड़ी के लॉग्स हैं। तो आंध्र प्रदेश के अंदर इसको अभी सीज किया गया है, डेढ़ टन, अ, रेड सेंडर्स को सीज किया। डेढ़ टन मतलब मान के चलो करोड़ों में इसकी वैल्यू होगी, करोड़ों में। और ये सीज किया गया है एंटी स्मगलिंग टास्क फोर्स के द्वारा आंध्र प्रदेश के। और ये एक हिल्स है। अब देखो ये क्वेश्चन बन सकता है कि शेषाचलम हिल्स कहाँ पर है। शेषाचलम हिल्स आंध्र प्रदेश के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये वाली चीज आपको पता होनी चाहिए। 25 किलोमीटर की दूरी पे है तिरुपति से ये, ठीक है। ऐसे हिल्स वगैरह से रिलेटेड भी डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाते हैं। तो रेड सैंडर्स के बारे में बेसिकली हम लोग बात करेंगे, ये है क्या, तो ये इसका साइंटिफिक नेम आप देख सकते हैं। साउथ इंडिया में ये हम लोग को देखने को मिलती है, साउथ इंडिया में, और ये ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट में पाई जाती है। और ये जो हिल्स जो है पालकोंडा, पालाकोंडा और शीशलम हिल्स जो कि हम लोग को आंध्र प्रदेश में देखने को मिलती है। अब देखो ये दोनों हिल्स के नाम याद रखना थोड़ा सा आप। तो ये यहाँ पर पाई जाती है और इसके अलावा कर्नाटका और तमिलनाडु में भी ये हम लोग को देखने को मिल जाती है रेड सैंडर्स। और रेड सैंडर्स जो होते हैं वो, जो पत्थर जो होते हैं, रॉकी डिग्रेडेड फैलो लैंड, जो जमीन जो होती है, जो थोड़ी पथरीली जमीन जो होती है, जो खराब, जो बंजर जमीन जो होती है, वहां पर ये पाई जाती है, वहां पर ये उगती है ये रेड सैंडर्स, ठीक है। और ये हॉट और ड्राई क्लाइमेट में हम लोग को देखने को मिलती है और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में उसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा हुआ है क्योंकि इसकी स्मगलिंग वगैरह बहुत ज्यादा होती है। सी सी I T E S के अंदर ये हम लोग को देखने को मिलती है और इंडिया के अंदर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर भी है ये, और इसके एक्सपोर्ट को बैन किया गया है। और इसको, इसका जो उपयोग जो होता है गाइस, ये इम्यूनिटी मेडिसिन के लिए होता है, इसका उपयोग फर्नीचर के लिए होता है और भी कुछ काफी सारी चीजों के लिए होता है। म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट जैसे गिटार वगैरह जो होता है ना, उसमें भी ये होता है, पियानो वगैरह में भी ये लकड़ी का इस्तेमाल किया जाता है, और आयुर्वेद वगैरह में, सिद्धा में। अभी देखो इसी चीज के लिए आयुर्वेद वगैरह जो मेडिसिन जो होती है ना, जैसे पतंजलि आयुर्वेद है, उसको लेकर पतंजलि ने जो है वो एक्सपोर्ट किया था और करोड़ों का माल एक्सपोर्ट किया था। अब बात हो रही है इंटरनेशनल कंपैरिजन प्रोग्राम की। तो देखो गाइस, एक चीज तो आपको समझ में आ रही है कि ये कंपैरिजन प्रोग्राम है, तुलना करने वाला प्रोग्राम है ये, ठीक है। और अभी रिसेंटली वर्ल्ड बैंक ने रिलीज किया है एक नया पीपीपी। पीपीपी का मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर परचेजिंग पावर पैरिटी की यहाँ पर बात हो रही है। और इसके बारे में ऑलरेडी मैं आप लोगों को मुश्किल से पंद्रह दिन पहले इस टॉपिक को हम लोग ने पढ़ा, याद आ रहा है वो बनाना वाला एग्जाम्पल जो मैंने आप लोग को दिया था, तो ये पंद्रह दिन पहले ही पढ़ा। हालांकि इतना ये वाला जो, ये जो टर्म है ये इतना डिफिकल्ट नहीं है, आपने ऑलरेडी एनसीईआरटी में पढ़ा होगा, या जिन बच्चों ने मुझसे नहीं पढ़ा उनको ये पता ही होगा कि परचेजिंग पावर पैरिटी एग्जैक्टली होती क्या है, ठीक है। तो मैं चाहूंगा कि इसकी एग्जैक्ट डेफिनेशन जो एनसीईआरटी में दी है या फिर किसी स्टैंडर्ड बुक में दी है वो आप पढ़िए, उससे रिलेटेड नोट्स बना लीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख दीजिएगा। मैं एग्जैक्टली डेफिनेशन की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मैं अपने रेगुलर व्यूअर्स को ऑलरेडी बता चुका हूं कि कुछ ऐसे टर्म्स होते हैं जिसमें अगर आप डेफिनेशंस का उपयोग करेंगे एज it is तो वो आपके एग्जामिनर को इंप्रेस करेगा, जो आपकी कॉपी चेक कर रहा है उसको इंप्रेस करेगा, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इसकी डेफिनेशन आप नीचे लिखकर बताइए। तो देखो वर्ल्ड बैंक ने रिलीज किया एक नया परचेजिंग पावर पैरिटी को, और ये आई आईसीपी के अंडर रिलीज किया गया है, और रेफरेंस ईयर जो रखा गया है वो 2017 रखा गया है। और ICP international comparison programme exactly है क्या? तो ये एक पार्टनरशिप है एक सौ निन्यानवे से ज्यादा कंट्री के स्टैटिस्टिकल एडमिनिस्ट्रेशन की, जिसको वर्ल्ड बैंक के द्वारा गाइड किया जाता है। मान के चलो जैसे कि इंडिया के अंदर कौन सी होगी स्टैटिस्टिकल एडमिनिस्ट्रेशन, तो हमारी जो मिनिस्ट्री है, ministry of statistic and programme implementation, जो कि एडमिनिस्टर करती है पूरा का पूरा स्टैटिस्टिकल डेटा हमारी कंट्री का, तो वो उसकी पार्टनरशिप और जो अलग अलग कंट्रीज़ के इस प्रकार की जो मिनिस्ट्रीज होती हैं, डिपार्टमेंट्स होते हैं, तो उनका जो पार्टनरशिप होता है वो ये आईसीपी हम लोग को देखने को मिलता है, ठीक है, एक इंटरनेशनल कंपैरिजन प्रोग्राम। और इस प्रोग्राम के अंदर हम लोग को देखने को मिलता है कि इंटरनेशनल कंपेरेबल प्राइसेस जो है और वॉल्यूम मेजर जो है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का वो रिलीज किया जाता है, यानी कि इस प्रकार का डेटा रिलीज किया जाता है जिससे कि अलग-अलग कंट्री की जो पीपीपी है, परचेजिंग पावर पैरिटी जो है वो कंपेयर की जा सके। इसमें सभी कंट्री जो होती है गाइस, तो उनका एक बेस ईयर सेट किया जाता है, जो कि अभी इस बार जो सेट किया गया है वो 2017 है, कि 2017 में जो आपका जो आपकी कंट्री के अंदर जो इन्फ्लेशन था या जो भी जिस प्रकार की आपकी कंट्री की जो इकोनॉमिक कंडीशन थी 2017 में और आज की डेट में जो कंडीशन है, तो उससे कंपेयर करो और उससे पीपीपी जो है वो बनाओ, सेट करो कि हर एक कंट्री का पीपीपी जो है वो किस प्रकार का है, यानी कि परचेजिंग पावर पैरिटी। अभी मैं आपको और इजी तरीके से समझाता हूँ, जैसे कि यूएसए के अंदर एक बनाना जो है वो एक डॉलर में मिल रहा है, एक बनाना, ठीक है, सिर्फ एक सिंगल बनाना एक डॉलर में यूएसए के अंदर मिल रहा है, और वही एक बनाना इंडिया के अंदर बारह रुपए में मिल रहा है। तो परचेजिंग पावर पैरिटी किसकी स्ट्रांग हुई? इंडिया की हुई, क्योंकि इंडिया में हम लोग जो है वो एक यूनिट जो है, यानी कि मान के चलो एक डॉलर इंडिया के अंदर कितना है ऑन एन एवरेज, मान के चलो पैंसठ सत्तर डॉलर, सत्तर रुपए सॉरी, ठीक है, sixty five seventy seventy five इतना ही होगा, उससे ज्यादा तो नहीं होगा। तो ऑन एन एवरेज सत्तर पकड़ लो, सत्तर रुपए, ठीक है, एक डॉलर। तो आप सत्तर रुपए में कितने सारे बनानास खरीद सकते हो, राइट? पाँच से ज्यादा बनाना खरीद सकते हो आप सत्तर रुपए में, आराम से खरीद सकते हो। और वहीं यूएसए के अंदर एक ही बनाना आप खरीद सकते हो एक डॉलर में। तो इसको कहते हैं परचेजिंग पावर पैरिटी, कि इंडिया के अंदर परचेजिंग पावर पैरिटी यूएसए के कंपैरिजन में ज्यादा है, स्ट्रॉन्ग है, समझ रहे हो? इस ये चीज होता है कंपैरिजन। और इसी चीज का डेटा जब बनाया जाता है, तैयार किया जाता है, तो उसको वो, वो, उस, वो प्रोग्राम जो होता है वो इंटरनेशनल कंपैरिजन प्रोग्राम होता है, राइट। और उसमें पिछले सालों को ध्यान में रखते हुए डेटा बनाया जाता है, ये पिछला जो बेस ईयर जो होता है उसको ध्यान में रखते हुए बनाया जाता है कि बेस ईयर के मुकाबले बेस ईयर के कंपैरिजन में कितनी ग्रोथ हुई है या कितना पीपीपी जो है वो कम हुआ है या बढ़ा है, समझ रहे हो? तो ये चीज हम लोग को इसमें देखने को मिलती है। इसमें इतना ज्यादा डिटेल में आपको जाने की जरूरत नहीं, बस सिर्फ इतनी एक अंडरस्टैंडिंग आप लोग को होनी चाहिए, ठीक है। इसमें जो एक्सपेंडिचर का कंपोनेंट, कंपोनेंट जो होता है वो परचेजिंग पावर पैरिटी के ऊपर बेस्ड हम लोग को देखने को मिलता है। वही खर्चा करने वाली बात जो मैंने भी आपको बताई, कोई खर्चा करेंगे तभी तो चीज को परचेज करेंगे, तो ये एक्सपेंडिचर कंपोनेंट हम लोग को देखने को मिलता है। और आईपीसी ट्राई करता है कि to make different countries GDP comparable by calculating them in PPP. और आज की रेट में यही चल रहा है, पीपीपी का कंसेप्ट जो है वो आज की रेट में ये इसको ज्यादा जो है वो महत्वता दी जा रही है कि इससे जो है वो कंट्रीज को कंपेयर किया जाए कि किसी कंट्री की परचेजिंग पावर पैरिटी जो है वो कितनी है, ठीक है। तो ये चीजें आप कंपैरिजन प्रोग्राम, इसमें आपको ज्यादा उतना पढ़ने की आवश्यकता नहीं है डिटेल में देखने की, बट कुछ बेसिक चीजें और जान लो कि आईसीपी जो है ये one of the largest statistical initiative है जिसको वर्ल्ड बैंक के द्वारा मैनेज किया जाता है। क्योंकि देखो एक सौ निन्यानवे से ज्यादा कंट्रीज, तो आप समझ सकते हो कि पूरे दुनिया भर की बात हो रही है यहाँ पर। तो पूरी दुनिया भर के जो स्टैटिस्टिकल डिपार्टमेंट्स हैं वो एक साथ मिलकर जो है वो काम करते हैं स्टैटिस्टिक्स डेटा के ऊपर कंपैरिजन करने के लिए, कंपैरिजन पर्पस के लिए।
ठीक है। और यूनाइटेड नेशन स्टैटिस्टिकल कमीशन के अंडर ये हम लोग को देखने को मिलती है और इसमें काफी सारे international, regional, sub regional, national agencies वगैरह जो होती हैं, राइट, तो वो भी इसमें मतलब इन्वॉल्व रहती है, उस पार्टनरशिप इसकी भी हमको देखने को मिलती है, ठीक है। और इंडिया जो है वो ऑलमोस्ट सभी जितने भी राउंड्स हुए हैं आईसीपी के, उसमें सभी में इंडिया ने पार्टिसिपेट किया है 1970 से, क्योंकि 1970 में ही ये हम लोग को देखने को मिली थी। और बताया जा रहा है कि एट प्रेजेंट इंडिया जो पार्टिसिपेट कर रही है तो उसमें जो रेफरेंस ईयर है वो 2017 है और अगला जो रेफरेंस ईयर जो होगा वो 2021 का हम लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। और इंडिया जो है वो थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है परचेजिंग पावर पैरिटी के मामले में यूएसए और चाइना के बाद, जिसके जिसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है, पहले भी। तो ये है पूरा overall topic guys, I hope कि आपको पूरी चीज समझ में आई होगी। अभी देखिए, अभी मैंने आपको बताया इंडिया थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी है परचेजिंग पावर पैरिटी के मामले में, ठीक है। अब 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 मैंने भी आपको जो बनाना का एग्जांपल लिया है उससे मुझे लगता है कि अभी आप में कंफ्यूजन आ जाएगा। आप बोलोगे सर अभी तो आप बोल रहे थे कि इंडिया की पीपीपी बेटर है यूएसए से, तो तो यूएसए ऊपर कैसे हो गई? तो गाइस मैंने आपको सिर्फ एक कमोडिटी के बारे में बात करी थी, किसके बारे में? बनाना के बारे में, एग्रीकल्चरल कमोडिटी के बारे में। बट अगर आप देखो एप्पल, एप्पल के प्रोडक्ट्स देखो आप, यूएसए में सस्ते हैं, इंडिया में महँगे हैं, है ना? आप समझ रहे हो? अब एग्जाम क्लियर हुआ कि क्यों यूएसए ऊपर है, चाइना ऊपर है, इंडिया तीसरे नंबर पर है। तो ये चीज है। अब आपको आई थिंक जो है वो डाउट जो आया होगा एकदम से, कुछ बच्चों में डाउट आया होगा जो ईमानदारी से इस चीज को अच्छे से ध्यान से पढ़ रहे होंगे, जिनमें नहीं आया, मैं ये नहीं कहता आप ईमानदारी से नहीं पढ़ रहे हो, बट इसका मतलब ये है कि आपको अपने डाउट जो है वो इस डायरेक्शन में रेज करने की आवश्यकता है, क्योंकि जब जब डाउट्स आएँगे तभी जो है वो चीजें क्लियर होंगी। और डाउट क्लियर करने के लिए हमारा एक वो ग्रुप भी है, अगर आप चाहो तो उसको ज्वाइन कर सकते हो, I S P C S ज्ञान का। आप लास्ट में आप देखोगे, मैं अभी आपको दिखाई देता हूँ, रुको। ये देखो आप, ये जो है वो हमारा discussion group है। अगर आपको कोई भी डाउट आता है इस ग्रुप पे आप अपने डाउट रेज कीजिए, हमारे वहाँ पर जो भी स्टूडेंट्स आपके कलीग्स हैं तो उससे आप अपना डाउट जो है वो आपस में शेयर कर सकते हैं। Snake bites in India, centre for global health research जो है गाइस, ये हम लोग को यूनिवर्सिटी ऑफ टोरंटो कनाडा के अंदर देखने को मिली है। उन्होंने एक स्टडी जो है वो स्नेक बाइट के ऊपर कंडक्ट करी है, जिसमें इंडिया और यूके पार्टनर्स हम लोग को देखने को मिले हैं। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने रिकॉग्नाइज किया है कि snake bite top priority neglected tropical disease है, यानी कि एक ऐसी नेग्लेक्टेड डिजीज जिस, जिसको टॉप प्रायोरिटी पे रखना है हम लोगों को। स्नेक बाइट, स्नेक बाइट से बहुत लोगों की जान जाती है, तो उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे कि इंडिया के अंदर स्नेक बाइट जो है वो किस प्रकार से हम लोग को देखने को मिल रही है, उसके क्या आंकड़े हैं। तो स्नेक बाइट के कारण जो टोटल डेथ जो होती है वो बताया जा रहा है कि 20 सालों के पीरियड में 2000 से 2019 के पीरियड में जो डेथ हुई है 2 मिलियन, 2 मिलियन मतलब 20 लाख, 20 लाख लोगों की मौत हुई है स्नेक बाइट के कारण। ऑन एन एवरेज अंठावन हजार लोगों की मौत हर साल होती है।
सत्तर परसेंट ये जो मृत्यु हुई है गाइस, ये लो एल्टीट्यूड रीजन पे, रूरल एरियाज पे देखने को मिली है इन आठ स्टेट्स में। यानी कि जो नीचे वाला जो एरिया होता है ना, लो एल्टीट्यूड यानी कि ऊंचाई वाला एरिया नहीं, ये पहाड़ है, पहाड़ जो है वो हाई एल्टीट्यूड है, ये ऊपर ऊपर जैसे जा रहे हैं हाई एल्टीट्यूड में जा रहे हैं, और ये जो नीचे वाला जो एरिया है ये लो एल्टीट्यूड एरिया है। तो ये जो लो एल्टीट्यूड, जो नीचे वाला जो एरिया है और साथ ही साथ जो गाँव क्षेत्र है, वहाँ पर ज्यादा जो है मृत्यु होती है लोगों की। और ये आठ राज्यों में ज्यादातर मृत्यु हो रही है सांप के काटने से, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, ओडिशा, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, इंक्लूडिंग तेलंगाना ऑल्सो, और राजस्थान और गुजरात। इसके अलावा जो पचास परसेंट जो डेथ होती है गाइस, ये मानसून के समय पे होती है, जून से लेकर सितंबर के पीरियड में, क्योंकि सांप बाहर निकलते हैं ना, सांप पानी गिरता है, पानी गिरता है तो सांप के जो वो हैं होल्स वगैरह जो होते हैं सांप के रहने का घर जो होता है ना सांप का, तो उसके अंदर पानी भर जाता है, तो सांप तो बाहर निकलेगा ही निकलेगा, लॉजिकल जो है ये, ये वाली चीज। इसके अलावा most of the envenomation, envenomation का मतलब जब सांप जब काटता है तो जब वेनम जब होता है, यानी कि जो जहर जो होता है जब अंदर जाता है एक ह्यूमन की बॉडी में, तो वो वाली जब प्रोसेस होती है जब सांप के काटने की, जब जहर जब बॉडी के अंदर जाता है, तो वो वाली जो प्रोसेस होती है गाइस, तो ये हम लोग को ज्यादातर देखने को मिलती है कि रसल वाइपर की होती है, फिर क्रेट्स की, क्रेत जो होता है कॉमन क्रेत, क्रेत की होती है, क्रेत सांप जो होता है, और कोबरा। तो ये जो तीन है, रसल वाइपर, कॉमन क्रेत और कोबरा, इनका जो इन, इनका जो स्टिंग जो हम लोग को देखने को मिलता है ये सबसे ज्यादा होता है, यानी कि ये सबसे ज्यादा सांप जो है जो सबसे ज्यादा काटते हैं वो ये तीन ही सांप है इंडिया के अंदर जो सबसे ज्यादा काटते हैं। तो याद रखना कॉमन क्रेत, कोबरा और रसल वाइपर, इनसे बचना है। और कोबरा तो काफी फे-, फेमस है ही, आप जानते ही हो। इसके अलावा सत-, 97% जो सांप जो काटते हैं और लोगों की मृत्यु होती है वो गाँव क्षेत्र में होती है। उसके अलावा ज्यादातर मृत्यु बताया जा रहा है कि लगभग 60% मृत्यु जो होती है वो मेल्स की होती है। 59%। अब देखो मुझे कई बार बच्चे बोलते हैं कि सर आप 60% बता रहे हो, लिखा तो 59% है। देखो ये सब आंकड़े जो होते हैं वो काम के नहीं होते, मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। ये सब आंकड़े कभी आपसे एग्जामिनेशन में नहीं पूछे जाएँगे, बट कुछ कुछ चीजें होती हैं जो आ, आपको अगर याद भी रखनी है तो आप राउंड फिगर में याद रखो, दैट इज गुड. आप बोल सकते हो कि 60% मेल्स की मृत्यु होती है सांप के काटने से, फीमेल्स की 40% होती है, 97% या फिर आप कह सकते हो कि लगभग 100% रूरल, रूरल एरियाज में ही हम लोग को देखने को मिलता है कि मृत्यु होती है लोगों की सांप के काटने से। वो इसलिए भी क्योंकि वहाँ पर हॉस्पिटल वगैरह नहीं है। ये वाली, ये वाली चीज भी आप लिंक करो, वहाँ पर ये वाली फैसिलिटी नहीं है हॉस्पिटल्स वगैरह की, काफी कम है, राइट। और, और कुछ ही ऐसे हॉस्पिटल्स होते हैं जो जहाँ पर एंटीडोट होता है सांप के काटने का, यानी कि जो सांप जो काटता है, जैसे कि अलग-अलग सांप का अलग-अलग एंटीडोट होता है। जैसे कि आपको जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स वगैरह जो होते हैं ना, जो सरकारी हॉस्पिटल वगैरह जो होते हैं, तो वहाँ पर मिल जाता है अक्सर हम लोग को देखने को मिलता है। जैसे ही सांप काटेगा तो नियरेस्ट जो भी सरकारी हॉस्पिटल है वहाँ पे फोन करके चले जाओ, बच जाओगे।
और इवन पता है कोबरा वगैरह सांप में तो ऐसा होता है कि तीस मिनट चालीस मिनट में लोगों की मौत हो जाती है अगर कोबरा काट ले तो। चलो एनीवेज ये सब चीजें यहाँ पर बताई गई है और कहा जाता है कि पंद्रह से लेकर तीस साल की उम्र के जो बच, जो लोग हैं तो उनको जो है ये ज्यादातर मृत्यु होने के चांसेस उनके ज्यादा होते हैं, क्योंकि उत्पात ये लोग ज्यादा मचाते हैं ना यार। पंद्रह से लेकर तीस साल की उम्र जो होती है वो ऐसी होती है, कहीं भी घूम लो, जंगल चले जाओ, एडवेंचर कर लो, ये वो कर लो, और सांप के साथ थोड़ा लड़ लो, राइट, सांप गया तो लात मार दो उसको, तो ऐसी ये जो होती है। तो ये भी है कुछ इसमें वजह, वो हिडन है, ये सब चीजें थोड़ा ना लिखी जाती हैं, बट आपको पता ही है अपने आप में। तो ये है गाइस ये सब चीजें जिसके बारे में आपको पता होनी चाहिए। उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा डेथ हम लोग को देखने को मिली है, रिकॉर्ड की गई है। तो ये बेसिक चीज है जो आप ध्यान में रखो। और उसके अलावा आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर, लेकिन आज बहुत ज्यादा क्वेश्चन हो गया यार, कि डेथ जो होते हैं, जैसे सांप ने काटा तो सांप ने काट के लोगों, सांप काट रहा है तो लोगों की मृत्यु हो रही है, तो सांप काटे और लोगों की मृत्यु ना हो तो उसके तीन पॉइंट्स आप लिखकर बताओ, यानी कि रिड्यूस कर सके हम लोग इस प्रकार की चीजें। अब तीन पॉइंट जैसे आप बहुत सारी चीजें लिख सकते हो कि लोग बाग जो है वो थोड़ा प्रोटेक्टिव रहे, लोगों में जानकारी दी जाए कि भाई थोड़ा दूर रहो, सांप को छेड़ो मत, क्योंकि कई सारे लोग होते हैं उत्पात मचाते हैं ना, सांप जा रहा है उसको छेड़ दिया, उसको मार दिया। अब सांप एक ऐसा है, लोगों को लगता है कि अरे यार कोई कुछ नहीं करेगा, मुझे तो हालांकि पर्सनली डर लगता है, बट कुछ लोग को नहीं लगता, कुछ लोग पैर रख देते हैं, मार देते हैं उसको। जैसे कि, अ, किसान वगैरह है, अगर वो अपने खेत में जा रहे हैं तो बूट्स वगैरह पहने। तो ये सब पॉइंट्स जो है वो आप लोग नीचे, इनमें से जो भी आपको पॉइंट अच्छा लगे वो नीचे अपने हिसाब से तीन पॉइंट्स लिख कर बताइए। तो ये था गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक। आज के लिए सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे और मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए हैं अगर अच्छे से दिमाग में बैठ गए हैं, क्लियर हो गए हैं, तो आप सबसे पहले तो लाइक का बटन हिट कर दीजिएगा, नया आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लेक्चर को आपके किसी भी सोशल मीडिया अकाउंट पे शेयर कर दीजिएगा। रुकिए, कहीं जाइएगा नहीं, कोई जनरल स्टडीज के टॉपिक्स भी एज अ होमवर्क है, आज कुछ ज़्यादा ही हो गया, बट क्योंकि टॉपिक्स ही ऐसे डिमांड कर रहे थे कि मैं आपसे बीच बीच में क्वेश्चंस पूछूं और कई रिपीटेड भी थे काफी सारे। NCPCR National Commission for Protection of Child Rights और राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009। अभी हुआ क्या है कि एनसीपीसीआर जो है गाइस, उन्होंने कहा है कि राजस्थान ने जो अभी नई गाइडलाइंस निकाली है एजुकेशन की, राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 को उसने वॉयलेट किया है। तो नई एजुकेशन की जो गाइडलाइंस राजस्थान के द्वारा लाई गई है तो उसने वॉयलेशन किया है आरटीई एक्ट 2009 का, तो उसको लेकर एनसीपीसीआर हम लोग को देखने को मिली थी। और ये जो वॉयलेशन जो हुआ है उसमें ये बताया गया कि इकोनॉमिक वीकर सेक्शन जो है गाइस उनको right to free education nursery classes के अंदर नहीं दिया गया है। तो ये चीज़ है। हालांकि ये दोनों टॉपिक्स ही हम लोग ऑलरेडी पहले कवर कर चुके हैं, तो इसको एक बार आप रिवाइज कर लीजिएगा, देख लीजिएगा। और ये नाइट ग्रिड, नाइट ग्रिड आपको सेकंड वीक ऑफ सितंबर 2019 पे मिल जाएगा ये वाला टॉपिक। नेट ग्रिड ने एमओयू साइन करी है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के साथ, तो ये वाली चीज़ हम लोग को देखने को मिली, जिसके चलते ये जितनी भी एफआईआर वगैरह जो होती हैं तो उसका एक ऑनलाइन डेटाबेस जो है ये मैनेज करेंगे। क्योंकि नेट ग्रिड जब मैं आपको पढ़ा रहा था तो उस समय ही हम लोग ने डिस्कस किया था कि इस प्रकार का कुछ, अ, जो डेटा बनाने वाली बात जो है वो, अ, मतलब इस प्रकार का एक डेटाबेस जो है वो चल रहा है कि हम लोग एक ऑनलाइन डेटाबेस जो है वो तैयार करेंगे, जितनी भी एफआईआर है वो ऑनलाइन जो है वो एक्सेस किए जा सकें अथॉरिटीज़ के द्वारा, राइट हमारी। इसके अलावा जो स्टोलन व्हीकल्स वगैरह होती हैं, जो चोरी हुई गाड़ियां वगैरह जो होती हैं, तो उनका एक रिकॉर्ड वगैरह बनाया जा सके, ठीक है।
इसके अलावा direct seeding of rice technique, ये भी एक रिपीटेड न्यूज़ आई थी जिसको अभी हमने, हम लोगों ने पिछले महीने ही डिस्कस किया था 11 जून को, तो आप यहाँ पर जाकर देख सकते हैं ये वाले टॉपिक्स। और गाइस इस टॉपिक के आपको हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं और अगर आप ऐसा कर लेते हो तो नीचे कमेंट बॉक्स पे लिख देना सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है। अच्छा एक और चीज़ है, मैं कई बार देखता हूँ कि काफ़ी सारे बच्चे जो हैं, जैसे ही मैं लेक्चर रिकॉर्ड करके अपलोड कर दिया, जैसे ही आपके पास लेक्चर आ गया, बच्चे जो है मतलब लेक्चर देखने के मुश्किल से 15-20 मिनट बाद लिख देते हैं सर होमवर्क डन। तो देखो यार ईमानदारी से करो, और अगर होमवर्क डन लिख रहे हो तो ऐसे ही सिर्फ लिखने से मतलब नहीं है, आपको होमवर्क डन लिखने के लिए मैं इसलिए बोलता हूँ कि आप अपनी प्रैक्टिस करके लिखो, जिससे कि आपको एक अकम्प्लिशमेंट, अचीवमेंट जो है वो अचीव हो कि हाँ यार भाई आपने जो है वो कोई बड़ा अचीवमेंट हासिल कर लिया कि आपने वाकई में लिख दिया, राइट, यानी कि आपका काम जो है वो फिनिश हो गया। तो मैं इसलिए बोलता हूँ कि आपके अंदर एक हैबिट बन जाए कि करने का काम, क्योंकि सिविल सर्विसेज की जर्नी है, आप चाहो तो आप में से लोग, काफ़ी सारे लोग जा सकते हैं, इसमें कोई अब आगे कुछ नहीं है इंपॉर्टेंट, सिर्फ एक दो मिनट की टेस्ट सीरीज है, आप इस जो मेरी कन्वर्सेशन है इसको आगे बढ़ाकर टेस्ट सीरीज दे सकते हैं। ऐसी कुछ जैसे कि मैं बच्चों से कभी कभी बात करता हूँ, मतलब कुछ कुछ चीज़ें जो उनको मोटिवेट करते रहें। तो देखिए सिविल सर्विसेज की जो तैयारी है वो डेली है, वो, वो एक साल की तैयारी नहीं है, वो ट्वेंटी फोर आवर्स की तैयारी है और डेली ट्वेंटी फोर आवर्स की तैयारी है। अब उन ट्वेंटी फोर आवर्स को कैसे आप मैनेज करते हो तो वो आपको डिसाइड करना है। और देखिए कोशिश ये किया करो कि जब आप सुबह उठो और रात में सो, तो रात में सोते समय पूछो अपने आप से कि क्या वाकई में आपने ऐसी तैयारी करी जिससे कि आपका एग्जामिनेशन निकलेगा, तब आपको रिजल्ट आप, आपके सामने होगा। और अगर आपका रिजल्ट नो आया कि नहीं यार मैंने नहीं तैयारी करी, नेक्स्ट डे और करो, और डेफिनेटली इस तैयारी में रोज ही नो आएगा, मुझे पता है कि, और रोज नो आ रहा है तो वो एक पॉजिटिव साइन है, क्योंकि आप नेक्स्ट डे और मेहनत करोगे और मेहनत करोगे, जिससे कि आपका पोटेंशियल और डेवलप होता जाएगा। ठीक है, तो चलो ऑल द बेस्ट, ये था। और आज मेरे ख्याल से शायद आज ज़्यादा लेक्चर खिंच गया है क्योंकि आज न्यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा थी और टॉपिक्स भी काफ़ी इस प्रकार के थे। ठीक है, और ये हमारे पेड कोर्सेज हैं, इनको आप ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी दो मिनट की एक टेस्ट सीरीज जो है वो आप लोग के लिए शुरू होगी, और दो मिनट की टेस्ट सीरीज में दस क्वेश्चंस होंगे जो कि हमारी टीम ने प्रिपेयर किए हैं, मैंने प्रिपेयर नहीं किया है। तो वो दस क्वेश्चन आप दीजिएगा और दस क्वेश्चन देने के बाद दस में से आपका क्या स्कोर रहा है नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइएगा। तो चलिए अब मिलेंगे हम लोग कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.